गुजरात में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने एक एम्बूलेंस को रस्ता देने के लिए अपना काफिला रोक दिया आपको बता दे कि पीएम मोदी एहमदाबाद में एक सभा खत्म कर गांधी नगर लोट रहे थी इसी दोरान पीएम मोदी को रोड पर एक एम्बूलेंस नजर आई पीएम मोदी ने तुरंत अपने सुरक्षा कर्मियों को अपना काफिला रोकने के लिए कहा पियम मोदी ने अपना काफिला सडक किनारे रुखवाया और एम्बूलेंस को निकलने का रास्ता दे दिया जब तक एम्बूलेंस निकल नहीं गई तब तक पियम मोदी के काफिले की सारी गाड़ियां सडक किनारे खड़ी रही इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर फाइरल हो रहा है आईए आपको ये वीडियो एक बार फिर दिखाते हैं अजया आपको ये वीडियो एक बार फिर दिखाते हैं